Nawada police ने बड़ी कार्रवाई करते हुए onlineloan दिलाने के नाम पर ठगी करने वाले आठ साइबर अपराधियों को तेरह मोबाइल, पांच ATM कार्ड सहित एक लाख तिरासी हजार रुपया नगद के साथ गिरफ्तार। Nawada पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए onlineloan दिलाने के नाम पर ठगी करने वाले आठ साइबर अपराधियों को तेरह मोबाइल, पांच ATM कार्ड सहित एक लाख तिरासी हजार रुपया नगद के साथ गिरफ्तार किया। गौरतलब हो कि Nawada जिला इन दिनों साइबर क्राइम का सुरक्षित जोन बन गया है। लगातार यहां से साइबर क्राइम की घटना सामने आ रही है। इतना ही नहीं, पूरे देश भर के लोगों के साथ Nawada में रहकर साइबर क्रिमिनल लगातार साइबर अपराध कर रहा है। Nawada में बैठकर साइबर ठग देश के हर राज्यों के लोगों को चूना लगा रहा है, जिसको लेकर जिला प्रशासन अलर्ट है और लगातार छापेमारी कर सैकड़ों साइबर अपराधियों को गिरफ्तार कर जेल भेज रही है। बावजूद साइबर क्राइम विभिन्न नए तरीके से ठगी में लगे हुए हैं। ताजा मामला वारसलीगंज थाना क्षेत्र के गोसपुर गांव का है, जहां मंगलवार को वारसलीगंज थाना की पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। वारसलीगंज थाना को गुप्त सूचना मिली थी कि गोसपुर गांव में कुछ साइबर क्राइमर इकट्ठा हुए हैं, जिनके द्वारा भोले भाले जनता को ठगने का काम किया जा रहा है। सूचना मिलने पर तुरंत थानाध्यक्ष रुपेश कुमार सिन्हा ने Nawada एसपी को इसकी सूचना दी, जिसके बाद एक टीम गठित कर उक्त स्थान की घेराबंदी कर छापेमारी किया। पुलिस ने गोसपुर हॉल्ट से 100 मीटर दूर उत्तर दिशा में वाल्मीकि सिंह के अर्धनिर्मित मकान में कुछ साइबर अपराधियों के द्वारा अपराध करते देखा। पुलिस को देखते ही साइबर अपराधी भागने लगे, लेकिन पुलिस ने कुल आठ साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया, जिनके पास से तेरह मोबाइल फोन, पांच ATM कार्ड, एक लाख तिरासी हजार छह सौ सत्तर रुपया नगद बरामद किए गए। पुलिस ने बताया कि एक साइबर अपराधी दीवार कूद कर भागने में सफल रहा। गिरफ्तार अपराधियों ने पुलिस को बताया कि इन लोगों के द्वारा एक योजना के तहत फेसबुक पर धनी फाइनेंस एवं अन्य विश्वसनीय संस्था के नाम से फर्जी आईडी बनाई जाती है। कस्टमर से नंबर निकालकर धनी फाइनेंस के नाम से onlineloan दिलाने के लिए ग्राहक को फोन करते हैं। जब कोई ग्राहक इनके झांसे में फंस जाता है तो उनको विश्वास दिलाने के लिए उनके डॉक्यूमेंट जैसे Aadhaar card, bank passbook, voter card, PAN card और पासपोर्ट साइज फोटो एवं ईमेल की छाया प्रति मांग करते हैं। इसके बाद एनओसी के नाम पर ग्राहक से छोटी रकम मांगी जाती है। उसके बाद डॉक्यूमेंट अप्रूव होने के नाम पर प्रोसेसिंग शुल्क की मांग की जाती है और इसी तरह ग्राहकों से हजारों रुपयों की ठगी कर ली जाती है। पुलिस ने वारिसलीगंज थाने में गिरफ्तार सभी साइबर अपराधियों के विरुद्ध कांड संख्या एक सौ तिहत्तर ऑब्लिक दो दर्ज कर अनुसंधान प्रारंभ कर दी है। पुलिस ने जिन आठ साइबर ठगों को गिरफ्तार किया है, उनमें वारसलीगंज थाना क्षेत्र के गोसपुर गांव निवासी मनोज सिंह के पुत्र दिलखुश कुमार, संजय कुमार का पुत्र त्रिपुरारी कुमार, योगेंद्र सिंह का पुत्र प्रशांत कुमार, वाल्मीकि सिंह का पुत्र विट्टू कुमार, शंभू शरण सिंह का पुत्र अंकुर कुमार, स्वर्गीय परमानंद सिंह का पुत्र खिक्खर सिंह, राजेश सिंह का पुत्र रोहित कुमार है। वहीं एक अन्य नालंदा जिले के कतरीसराय थाना क्षेत्र के कटौना गांव निवासी भूषण सिंह का पुत्र गौतम कुमार शामिल है, जिसे वारसलीगंज थाना की पुलिस ने गिरफ्तार कर न्यायिक अभिरक्षा में जेल भेज दिया।